Technological singularity, ये technological singularity के बारे में बोला जाता है। वो ये चीज़ है कि जब मशीन्स जो कि ऑलरेडी इम्प्रूव हो रही हैं वो ह्यूमन से ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाएंगी। तो एक तरह से कहीं हम ग्राफ देखेंगे तो एक एक पॉइंट पे ऐसे बोलते हैं कि मशीन जो है वो human intelligence को सरपास कर जाएंगी and that will be the period of technological singularity. तो वो कब होगा, रियली में होगा कि नहीं, उसके बारे में हम थोड़ी देर में बात बात करेंगे। पर पहले एक चीज़ समझते हैं कि अभी हो क्या रहा है। पिछले कई सालों से मशीन्स जो हैं वो सीख रही हैं, that is artificial intelligence के थ्रू, और भी जो वेरियस मशीन लर्निंग हो गई which is part of artificial intelligence, उसके थ्रू मशीन सीख रही हैं। वो तो अभी क्या हो गया सीख रही हैं इतनी ज़्यादा, उसका रीज़न ये है कि हमारे पास अब बहुत कुछ डेटा जो है वो लेबल डेटा है, क्योंकि पहले तो वो फिजिकल डेटा था, अभी वो सब डिजिटल हो गया है और उसे लेबल कर दिया गया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे कोई कैट की पिक्चर डिजिटल मीडिया पे अवेलेबल है तो उसे लेबल कर दिया गया है, ये कैट है, ये डॉग है, ये एलिफेंट है, ये नो लॉयन है। इस टाइप से लेबल डेटा बहुत अवेलेबल है और वो हर दिन बढ़ता जा रहा है, क्योंकि हम लोग डिजिटल मीडिया यूज़ कर रहे हैं तो या तो हम ही नए पिक्चर क्लिक करके डाल रहे हैं, नए वीडियो डाल रहे हैं और उसे लेबल करते जा रहे हैं, तो वो चीज़ बढ़ती जा रही है। दूसरा, जो सीपीयू की प्रोसेसिंग पावर है वो बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ हो रही है। उसका एक ऑलरेडी मूर लॉ है, मूर्स लॉ, तो जो बोलता है हर दो साल में you know जो पावर बढ़ जाएगी, और अभी काफ़ी तेज़ी से एक्सपोनेंशियली हम बोल सकते हैं कि वो पावर बढ़ रही है। प्लस क्लाउड कंप्यूटिंग भी है, तो वो कंप्यूटिंग पावर भी इजीली you know जब बाकी लोग नहीं यूज़ कर रहे हैं तो यूज़ की जा सकती है। और चौथी चीज़ ये है कि बहुत सारी एल्गोरिथम पिछले कई सालों में डेवलप हुई हैं जो कि मशीन को अच्छे से ट्रेन कर पा रही हैं। तो अभी तो ये चीज़ें हम यूज़ करके बहुत सारी चीज़ें बना रहे हैं जो कि ह्यूमन को हेल्प कर रही हैं। तो जैसे मैंने बोला चार चीज़ें हैं। एक तो हो गया label data, digitally available data जो है जो लेबल किया गया है, चिप की पावर इंक्रीज हो रही है और क्लाउड कंप्यूटिंग पावर अवेलेबल है, और वेरियस एल्गोरिथम जो कि ai और मशीन लर्निंग के पार्ट हैं जो कि ऑप्टिमाइज होती जा रही हैं algorithm over a period of time. तो ये चारों चीज़ें मिलकर क्या हो रहा है कि मशीन और वो जो एल्गोरिथम अंडरलाइंग है वो काफ़ी सीखती जा रही है और बढ़ती जा रही है। तो उसका ये बोला जा रहा है कि कहीं ये ऐसे ही बढ़ती रही तो एक पॉइंट ऑफ टाइम पे मशीन जो है वो ह्यूमन ब्रेन से ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाएगी।
ऐसा एक ये थॉट प्रोसेस है। तो that is the point when machine will overtake human intelligence is called technological singularity. अब क्या ये रियली में होगा या नहीं होगा, ये शायद किसी को नहीं मालूम है। कितने सालों में होगा ये भी नहीं मालूम है। हर कोई अपना गेस दे रहा है, maybe after fifty year, maybe after hundred years और मे बी आफ्टर थाउजेंड ईयर। मेरे हिसाब से ये होना थोड़ा मुश्किल है। आ, अभी भी हम ह्यूमन ब्रेन को नहीं ठीक से समझ पाए हैं। आ, हर इंडिविजुअल के पास एक इंडिविजुअल अपना ब्रेन है जो कि डिफरेंट होता है दूसरे से। हमारे अंदर कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड होता है। अभी इन सब चीज़ों को हम ठीक से समझ नहीं पाए हैं। तो क्या रियली में वो मशीन ह्यूमन को इम्प्रूव कर लेगी ह्यूमन के सिखाए हुए एल्गोरिथम से? मेरे हिसाब से अभी इसमें टाइम है। कहीं ऐसा होता भी है तो काफ़ी टाइम है, काफ़ी काम करना इसमें बाकी है। बट हाँ, एक कॉन्सेप्ट वाइज ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है समझने का कि technological singularity हुआ जब machine will overtake the human intelligence. इसके बारे में मैंने आर्टिकल लिखे हैं अपने वेबसाइट पे, जो कि आप W W W dot Raktim Singh dot com पे जाकर देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। Thank you.